तो गार्जियन भी सहमा हुआ है कि जब छोटे बच्चों को से अपराध हो रहा है, वो छोटे बच्चे क्या बिगाड़े हैं, वो अबोध बालक क्या बिगाड़े हुए हैं, इसको लेकर के गार्जियन सहमे हुए हैं कि हमारा बच्चा अगर जाता है स्कूल में और कोई घटना हो जाती है तो बहुत बड़ी परेशानी बढ़ जाएगी।
हम्म क्या क्या उनका गलती था? हाँ। हम्म हम्म
अगर कहीं द्वेष की भावना हो, अगर वो बच्चा आ रहा है पढ़ने और उसको उसके चलते उस बच्चे को मारा जा रहा है, अगर हम रोकते भी हैं तो हम टीचर पर भी वो हमला कर सकते हैं, क्योंकि इस समय प्रतिशोध की भावनाएं बनी हुई हैं।
हम्म बिल्कुल। प्रतिशोध की और कहीं ना कहीं आप लोग भी इसीलिए डरे सहमे हैं।
तो हम लोगों को भी अब डर लग रहा है। हाँ, हम लोगों को भी डर लग रहा है कि अगर बच्चे अगर दो चार दिन दस दिन नहीं आए तो ठीक है, सत्यता यही है।
हाँ। ठीक है। Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर का आप सबको नमस्कार है। देवरिया का रुद्रपुर और ये प्राथमिक विद्यालय, यह वही गांव है जहां पे 2 अक्टूबर को नरसंहार हुआ था। ये प्राथमिक विद्यालय अभयपुर और खौफ का मंजर देखिए, अंदाज़ा लगाइए, दो दिन से ये विद्यालय, प्राथमिक विद्यालय बंद है। उन नौनिहालों का शिक्षा का बाधित हो रहा है। क्यों हो रहा है, कहानी आप सब जानते हैं कि 2 अक्टूबर का दिन, जहां महात्मा गांधी की जयंती, पूरा भारत बापू की जयंती मनाने को आतुर था। ऐसे विद्यालयों में अहिंसा का पाठ पढ़ाया जाता है और यहाँ से मात्र 100 मीटर की दूरी पर ऐसी हिंसा हुई कि देवरिया के रुद्रपुर का नरसंहार शायद कोई भूल नहीं सकता है। अब ये गांव पूरी छावनी में तब्दील है। पीछे विद्यालय है, विद्यालय में बच्चे नहीं हैं और बच्चे इसलिए नहीं आ रहे हैं कि घटना इसी गांव में हुई है। इस विद्यालय के जो प्रार्थनाचार्य हैं उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे पूरा मामला क्या है, आखिर बच्चे विद्यालय में क्यों नहीं आ रहे हैं। ये प्राथमिक विद्यालय अभयपुर, न्याय पंचायत फतेहपुर, भलुअनी, जनपद देवरिया। तो खौफ का मंजर समझिए और उन नौनिहालों को कहीं ना कहीं डर है मन में, यही कारण है कि विद्यालय में पढ़ने नहीं आ रहे हैं। हमारे साथ इस विद्यालय के प्रार्थनाचार्य महोदय हैं, अपना परिचय बता दें सर।
अरे प्रद्युम्न श्याम सिंह, इंचार्ज प्रधानाध्यापक, प्राथमिक विद्यालय अभयपुर।
अच्छा, दो दिन से बच्चे पढ़ने नहीं आ रहे हैं, क्यों नहीं आ रहे हैं?
जी। अरे यहाँ जो दोनों टोलों में जो हत्याकांड हुआ है उसके अंतर्गत यहाँ भय का माहौल है।
जी, कहीं ना कहीं एक भय का माहौल है उन नौनिहालों के मन में।
एक नौ नौ निहालों के और चारों तरफ पुलिस फोर्स है।
पुलिस फोर्स
उसको देखकर परिवार और बच्चे सब सहमे हुए हैं, इस वजह से विद्यालय नहीं आ रहे हैं।
सब डरे हुए हैं। हाँ, आज तीसरा दिन है ना?
नहीं, आज दूसरा दिन है।
दूसरा दिन है, दो दिन से जो है, और एक एक भी बच्चे नहीं आए, एक भी, यानी इस हिसाब से हर कोई भयभीत है इस मामले से, इस इस घटना से, इस नरसंहार से।
दो दिन। नहीं।
हाँ, और डर है।
जी जी जी, मन में डर है।
तो ये बताइए, आज भी कोई बच्चे नहीं आए?
जी नहीं, आज भी कोई विद्यालय में नहीं आया है।
अच्छा, शासन से, शिक्षा शासन से आपको आपने बताया था कि जो बी एस ए होते हैं, जानकारी बताया आपने?
नहीं, हमारे जो अधिकारी हैं, खंड शिक्षा अधिकारी, उनको सूचना दे दी गई है, उनको अवगत कराया गया है।
हम्म। अच्छा अच्छा, क्या लग रहा है? मुझे लग रहा है अभी तीन चार दिन तक हालत ऐसी ही लग रही है जो मैं माहौल देख पा रहा हूँ।
नहीं, कल हम विद्यालय कल गांव में जाकर संपर्क किया था, गार्जियन से तो उन्होंने आश्वासन दिया था कल से भेजेंगे लेकिन आज भी कोई आया नहीं।
अच्छा, हाँ। आज भी कोई आया नहीं।
जी।
और कारण सिर्फ है डर।
डर है जो जो वहाँ के बच्चों को मार दिया, छोटे बच्चों को जो मारा गया है, उससे उन बच्चों को यह डर पैदा हो गया कि कहीं हमको भी ना मार दें।
हाँ, डर है। हाँ, छोटे बच्चों को जो मारते हाँ, हाँ, बिल्कुल।
जब छोटे बच्चों को नहीं बकस रहे हैं लोग, तो इसलिए अगर हम लोग भी पढ़ने जाते हैं तो कोई रास्ते में कोई घटना मेरे साथ ना हो जाए।
हाँ, बिल्कुल।
जब इस तरह के अपराध होते जा रहे हैं हमारे उत्तर प्रदेश में और हमारे ज़िले में, पूर्वा चौराहा पर भी हुआ है, कहीं और भी हुआ है, इस तरह की घटनाएँ हो रही हैं, तो गार्जियन भी सहमा हुआ है कि जब छोटे बच्चों को से अपराध हो रहा है, वो छोटे बच्चे क्या बिगाड़े हैं, वो अबोध बालक क्या बिगाड़े हुए हैं, इसको लेकर के गार्जियन सहमे हुए हैं कि हमारा बच्चा अगर जाता है स्कूल में और कोई घटना हो जाती है तो बहुत बड़ी परेशानी बढ़ जाएगी।
हम्म, जी। हम्म, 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 क्या क्या उनका गलती था? हाँ। हम्म, हम्म,
अगर कहीं द्वेष की भावना हो, अगर वो बच्चा आ रहा है पढ़ने और उसको उसके चलते उस बच्चे को मारा जा रहा है, अगर हम रोकते भी हैं तो हम टीचर पर भी वो हमला कर सकते हैं, क्योंकि इस समय प्रतिशोध की भावनाएँ बनी हुई हैं, प्रतिशोध की भावनाएँ।
हम्म, बिल्कुल। प्रतिशोध की भावना है और कहीं ना कहीं ये जो घटना हुई बदले की भावना के चक्कर में जो है।
हाँ, क्योंकि हमें कल यह पता चला है इस मतलब कुछ लोगों से कि सर कुछ और माहौल बन रहा है अंदर अंदर कि यादव और ब्राह्मण को लेकर के ऐसा माहौल बना हुआ है कि अगर हम यादव भेज रहे हैं अपने बच्चों को तो कहीं ब्राह्मण न अटैक कर दे, अगर कहीं ब्राह्मण आ रहा है तो कहीं यादव न अटैक कर दे, क्योंकि ये एक को मारा तो हम सबको मारेंगे, ऐसा सुनने में आ रहा है।
जी। हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ। अच्छा।
इससे गार्जियन डर गए हैं, ऐसा गार्जियन डर चुके हैं।
ऐसा भी माहौल बन रहा है।
हमने कल इस शाम को ये चीज़ें सुने, चूँकि मैं यहाँ का अध्यापक हूँ।
ओके। अच्छा, आपका परिचय? अच्छा, लेकिन ये अ, बहुत बड़ा डर का कारण हो सकता है ये मैसेज।
और इससे हम लोग इससे हम लोग भी डरे हुए हैं कि अगर बच्चे आते हैं पढ़ने, अगर कहीं उस तरह के हमलावर कहीं प्रतिशोध की भावना में अटैक कर दें स्कूल पर कि इसको भी मारो, अगर हम रोकते हैं तो मेरे ऊपर भी हमला हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म। जी। जी। जी, जातिगत द्वेष जो है कहीं ना कहीं बहुत खतरनाक है, अंदर अंदर भड़क रहा है।
इस तरह का भड़क भड़क अंदर अंदर भड़का हुआ है, अंदर भड़का या सुन, सुनने में आया है तो हम लोगों को भी अब डर लग रहा है।
अच्छा। और कहीं ना कहीं आप लोग भी इसीलिए डरे सहमे हैं।
हाँ, हम लोगों को भी डर लग रहा है कि अगर बच्चे अगर दो चार दिन दस दिन नहीं आए तो ठीक है।
हाँ। ठीक है।
सत्यता यही है कि अगर मेरे स्कूल में घटना होती है तो सारी जिम्मेदारी हम लोगों की होगी।
हाँ। हाँ। हाँ, उसकी जवाबदेही तय करना पड़ेगा।
हाँ, कौन देगा कि आप लोग क्या कर रहे थे।
बिल्कुल।
अगर दो चार लोग आकर असलहा तान देते हैं और उस बच्चे को उठा भी ले जाते हैं, नौ बीमार है, उठा ले जाए प्रतिशोध की भावना से कि ये इसी के घर के इसी के खानदान का, उठाओ इसको, तो हम लोग क्या कर सकते हैं।
हम्म। हाँ। जी, जी, जी। हाँ, बिल्कुल। क्या कर सकते हैं?
ये डर हम लोगों को बना है।
आप लोग ने शासन पे अपने अ, बड़े अधिकारियों को सूचित नहीं किया?
अभी आज आजकल में सूचना हम देंगे, इसको सूचना दें कि ऐसा सुनने में आया है कि अगर स्कूल में बच्चा आता है तो हम लोग छोड़ेंगे नहीं।
अच्छा। जी। हाँ, हाँ।
ये कल शाम में हम एक घूमे हैं थोड़े देर कि सर हम लोग भेजेंगे नहीं, कहीं वो पार्टी आ जाती है दूसरी पार्टी आती थी हमारे बच्चों पर हमला हो सकता है।
इस तरीके की। हाँ। अब कहीं न कहीं ये अ, जो द्वेष भावना थी अब ये 2 गुट में कहीं न कहीं बँट रहा है, हाँ?
हम्म, अभी भी अभी भी हम आए हैं तो दस मिनट रुके हैं तो केवटान में भी ये लगा है कि सर अगर हमला होता है, अगर उनके घर पर भी होता है, बगल में घर है, तो बच्चे भी नहीं बख्शे जाएंगे।
हाँ। हाँ, अच्छा।
इसलिए कि जब सात साल का बोध बालक नहीं बख्शा गया है
हाँ।
बिल्कुल।
तो ये पाँच साल सात साल के बच्चे ही पढ़ने जा रहे हैं, आ रहे हैं आठ साल तक के हमारे यहाँ, तो वो कैसे बख्शे जाएँगे?
जी जी। तो आपका कहना है कहीं ना कहीं ब्राह्मण वर्ग और यादव वर्ग दोनों डरा है और उनके साथ घटना हो सकती है हो सकती है।
हम्म, हाँ इसे हाँ दोनों डरा हुआ है, हो सकती है। तो अगर बच्चों पर होती है, हम बच्चों को अगर जाते हैं बचाने के लिए, ये टीचर बचाएगा ही बचाएगा, क्योंकि बच्चे आ गए तो मेरे बच्चे हो गए।
हम्म हाँ। जी जी। बिल्कुल।
अगर हम बचाने जा रहे हैं तो हमलावर मुझे भी नहीं छोड़ेंगे।
ये अ, हमारे समाज के लिए बहुत शर्मसार करने वाली बात है कि हमारा समाज किस तरफ जा रहा है। द्वेष भावना और जातिगत नीति कहीं ना कहीं ये बड़ा खतरनाक है। जैसा कि इस विद्यालय के प्रधानाचार्य और यहाँ के अध्यापक ने बताया कि अब इस गांव में यह भी बात चल रही है और यही कारण है कि तमाम गार्जियन अपने बच्चों को इस विद्यालय में पढ़ने के लिए नहीं भेज रहे हैं। खुद इस विद्यालय के अध्यापक डरे हैं और सहमे हैं, क्योंकि डरने वाली बात भी है। घटना ऐसी हुई कि जो मासूम बच्चे जिनका कोई दोष नहीं, जिनको यह भी नहीं पता विवाद क्या होता है, दुश्मनी क्या होता है, वो सिर्फ प्रेम की भावना समझते हैं, उन मासूमों का भी कत्लेआम कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं ये खतरनाक है और सरकार और सिस्टम पे एक सवालिया निशान खड़ा कर रहा है। और यह दो दिन से प्राथमिक विद्यालय बंद है क्योंकि डर का माहौल है, दहशत का माहौल है, जैसा कि प्रार्थना अध्यापक और यहाँ के अध्यापक ने बताया। देवरिया रुद्रपुर की नरसंहार कांड की पूरी अपडेट के लिए Gaon Wale Reporter के साथ आप सब बने रहिए। विष्णु प्रभाकर का आप सबको नमस्कार।